टीवी के जाने माने एक्टर सिध्धान्त वीर सूर्यवंशी की मौद से टीवी इंडस्री में मातम पस्रा हुआ है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जिम में वर्क आउट करते वक्त कोलैप्स हुआ जिसके बाद हाट टैक की वजह से 46 साल के सिध्धान्त इस दुनिया को अलविदा कह गए बात करें अगर सिध्धान्त वीर सूर्यवंशी के परिवार की तो सिध्धान्त के परिवार में उनकी पतनी के लावा उनके दो बच्चे भी हैं जिन में इसे बेटी का फिलाल रो रो कर बुरा हाल है जिसकी वीडियो फिलाल सोशल मीडिया पर काफी वारल भी हो रही है बिल्जोस तो आपको बता दे कि सिध्धान्त को कसौटी जिन्दगी की क्यूं रिष्टों में कटी बटी जैसे सूपर हिट शोउज में देखा गया है विल दोस्तो आपको बता दे कि ऐसा पहली बार नहीं है जब किसी सेलिबिरिटी की मौथ हार्ट अटेक की वजह से हुई हो वो भी जिम में वरकाउट करते वक्त कोलाप्स होकर क्योंकि इससे पहले भी कई सारे सेलिबिटीज हैं जो सेम इंसिडेंट का शिकार हो चुके हैं जैसे की राजुश्रिवास्तव फिल दोस्तों बात करेंगर राजुश्रिवास्तव की तो राजुश्रिवास्तव को भी चेस्ट पेंड हुआ था इसके बाल उनको हार्ट अटेक आया और एम्स में अपनी मौद से लड़ाई लड़ते हुए राजुश्रिवास्तव इस दुनिया को अलविदा कह गए इसी के साथ क्योंकि सार्स भी कभी बहुत ही में दिखे पॉपलर एक्टर अबीर गोस्वामी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था साल 2013 में हार्ट अटेक की वज़ा से उनकी मौथ हो गई थी तो वहीं भाबी जी घर पर हैं कि एक्टर दिपेश भान भी कुछ इसी तरह के इंसिडेंट के शिकार हुए थे रिपोर्ट में आया था कि वो जर्म के बाद किर्किट खेलने गए और किर्किट खेलते हुए ही कॉलैप्स कर गए जिसके बाद 41 साल की उम्र में ही उनकी मौथ हो गई विलकनस्ट्री के जाने माने एक्टर पुनीत राजकुमार भी कुछ ऐसे ही मौथ के घाट उतर गए थे आपको बता दे कि पिछले साल अक्टूबर के महीने में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था रिपोर्ट्स में सामने आया था कि एक वर्काउट सेशन के बाद उनकी चेस्ट में पेन हुआ था जिसके बाद काडिक अरेस्ट की वज़ा से उनकी मौथ हो गई तो वही पॉपलर एक्टर सिधार शुकला की मौथ भी कुछ इसी प्रकार से हुई थी वर्काउट सेशन के बाद उनको काडिक अरेस्ट आया था और उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था फिलहाल इस विडियो में इतना ही आप कॉमेंट सेक्षन में हमें जरूर बताइएगा कि जिस तरह से जिम का ये ट्रेंड बढ़ रहा है उसपर आपका क्या टेक है क्या आपको लगता है कि जिम का जिस तरह से फैशन बढ़ रहा है इस्पेशली यंग स्टर्स में वो हानिकारक है प्लीज हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईए साथ ही टीवी और बॉलिवूर्ट से जुड़ी तमाम अप्डेट्स के लिए देखते रहे हैं फिल्मी ब